हो गया फिक्स, लग गई मुहर, ratan tata के साम्राज्य का मालिक बनेगा इकतीस साल का लड़का। जी हाँ, साफ हो गया है कि अब ratan tata का साम्राज्य ratan tata के नहीं रहने पर कौन संभालेगा, मुहर लग गई है इसके नाम पर। आइए हम आपको इस वीडियो में बताते हैं कि आखिर ये लड़का है कौन और इसके मुलाकात मशहूर बिजनेसमैन ratan tata से कैसे हुई थी। आप सब ये तो जानते ही हैं कि ratan tata कोई सामान्य बिजनेसमैन नहीं बल्कि देश के लिए वाकई किसी रतन से कम नहीं थे। उन्हें साल 2000 में पद्म भूषण, 2008 में भारत का दूसरा सबसे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म विभूषण से सम्मानित किया जा चुका है। कई बार ratan tata को राष्ट्रपति बनाने की मांग भी की जा चुकी थी, लेकिन अब दुर्भाग्यवश ratan tata ने दुनिया को अलविदा कह दिया है और दुनिया ने एक बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति को खो दिया है। देश ने अपना बेटा खो दिया है। ratan tata से जुड़ी ऐसी कई बातें हैं जिसको लेकर हर जगह कई सारी जानकारियां लिखी रहती हैं। उन्हीं में से एक है ratan tata के साथ अक्सर दिखने वाले एक लड़के को लेकर। आखिर कौन है वो लड़का जो ratan tata के साथ अक्सर नजर आता है और कौन है वो जो अब ratan tata के साम्राज्य का मालिक बनेगा और ratan tata का पूरा का पूरा साम्राज्य संभालेगा। आप जानते होंगे कि ratan tata के साथ अक्सर दिखाई देने वाले लड़के का उनसे क्या संबंध है। उस लड़के का नाम shantanu naidu है, क्योंकि अक्सर करके सुर्खियों में बना रहता है। शांतनु ratan tata का पर्सनल असिस्टेंट था। कहा जाता है कि टाटा का शांतनु के साथ काफी लगाव था। टाटा उसे अपने बेटे की तरह मानते थे। शांतनु ratan tata के कारोबार के साथ ही उनके इन्वेस्टमेंट को भी देखता था। वो टाटा कंपनी का जनरल मैनेजर भी है। इकतीस वर्षीय shantanu naidu एक businessman, engineer, social media influencer, writer और entrepreneur हैं। शांतनु ने अपनी एमबीए की पढ़ाई अमेरिका के कॉर्नेल विश्वविद्यालय से की। महाराष्ट्र में जन्मे शांतनु tata group में काम करने वाले अपने परिवार की पांचवी पीढ़ी हैं। साल 2018 में पढ़ाई के बाद शांतनु वापस भारत लौटकर टाटा ट्रस्ट के चेयरमैन ऑफिस में बतौर डिप्टी जनरल मैनेजर काम करने लगे। शांतनु की अपनी भी कंपनी है जिसका नाम गुड फेलो है। ये कंपनी बुजुर्गों को उनके अंतिम वक्त में बेहतर सुविधा देने का काम करती है। इसके अलावा शांतनु की एक एनजीओ भी है जिसका नाम मोटोपॉच है। मोटोपॉच कुत्तों के लिए रिफ्लेक्टर कॉलर बनाती है जो अंधेरे में चमकती हैं। रिफ्लेक्टर से कुत्तों को सड़क पर होने वाले हादसों से बचाया जा सकता है। इस एनजीओ को शुरू करने के लिए शांतनु के पास पर्याप्त पैसे नहीं थे। पिता के कहने पर शांतनु ने ratan tata को खुद से लेटर लिखा, जिसके बाद टाटा ने मिलने के लिए शांतनु को न्योता भेजा था। टाटा के साथ अपने मिलने के अनुभव को लेकर शांतनु ने अपनी किताब I came upon a lighthouse में विस्तार से बताया। शांतनु को कुत्तों से काफी लगाव है। मुंबई की सड़कों पर अक्सर लावारिस कुत्ते सड़क हादसे का शिकार हो जाते थे। इस परेशानी को ठीक करने के लिए शांतनु ने कुत्ते के गले में रिफ्लेक्टर वाले पट्टे डालने का अभियान चलाया। वहीं दूसरी ओर ratan tata को भी कुत्ते काफी पसंद थे। शांतनु के इस अभियान से टाटा काफी प्रभावित हुए, जिसके बाद उन्होंने खुद फोन करके शांतनु को अपना असिस्टेंट बनने का जॉब पेश किया था।
अब तो आप जान गए होंगे कि आखिर ये इकतीस वर्षीय लड़का कौन है और कैसे ये ratan tata से मिला और अब ratan tata का पूरा का पूरा साम्राज्य कैसे संभालेगा, क्योंकि खबरें ऐसी ही आ रही हैं कि ratan tata सबसे ज़्यादा भरोसा और सबसे ज़्यादा करीबी शांतनु ही थे, तो हो सकता है कि अब ratan tata का पूरा का पूरा साम्राज्य शांतनु के हाथों में दे दिया जाए। वैसे आपको क्या लगता है, कमेंट में अपनी राय ज़रूर बताइएगा।